स्वागत है आप सभी का अपने चैनल Eklavya Study Point पे, और मेरा नाम है सचिन। और आज की इस वीडियो में आप सभी को मैं क्लास ट्वेल्थ की हिंदी कोर्स से जो आपका जो एक अध्याय है बाजार दर्शन, इसके गद्यांश आधारित प्रश्न करवाने वाला हूं, जो कि MCQs जो आपके पेपर में आ सकते हैं। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, मेरा यूज़र नेम आप सभी के सामने लिखा हुआ है। आप अपनी समस्याएं मुझ तक पहुंचा सकते हैं। और टेलीग्राम ग्रुप अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो class twelve E S P new group ये आप सर्च मार सकते हो टेलीग्राम पे और आप ज्वाइन कर सकते हो। वेबसाइट पे आप सभी को नोट्स प्रोवाइड करवा दिए जाते हैं। W W W dot Eklavya study point dot com हमारी वेबसाइट है, तो आप वेबसाइट को ज़रूर विजिट करें। आपके लिए एक इन्फॉर्मेशन है, मैंने अभिव्यक्ति और माध्यम के 200 प्लस क्वेश्चन एक ही सिंगल वीडियो में करवा दिए हैं, जिसमें लगभग सारे टॉपिक कवर हो जाएंगे। तो अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी तो आप डिस्क्रिप्शन को ज़रूर चेक करें। चैप्टर की एक्सप्लेनेशंस भी मैंने सारी बना दी हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, तो प्लीज़ आप लिंक्स को ज़रूर चेक करें। तो आज के जो मतलब लिए हमारे सबसे पहले जो गद्यांश का जो उदाहरण है वो ये है कि उनका आशय था कि यह पत्नी की महिमा है, यहाँ से लेकर खुद पैसे के जुड़ा होने पर उनका मन गर्व से भरा फूला रहता है, यहाँ तक गद्यांश जो भी आपको बताऊं स्क्रीनशॉट लेते हुए चलना इंपॉर्टेंट है ये। ठीक है, तो ये हो गया। अब इसके प्रश्न देखते हैं हम क्या है। ठीक है, पहला प्रश्न है, गद्यांश के अनुसार लेखक किसकी महिमा का कायल है? तो इसमें जब आप देखोगे तो पत्नी की महिमा आपको पहली लाइन में मिल जाएगा इसका आंसर, तो इसका सही आंसर हो जाएगा पत्नी की महिमा। ओके, आगे चलते हैं। किस बात से पत्नी की ओट ली जाती है? पैसे जोड़ने की, फिजूल खर्च करने में, स्त्रीत्व के प्रति या पत्नी से झगड़ने की? तो इसका सही आंसर होगा पैसे जोड़ने की बात से पत्नी की ओट ली जाती है। ठीक है, तो ये सही हो जाएगा हमारा। फिर अगला प्रश्न है, पैसे की किस पावर के प्रयोग में पावर का रस है? आवश्यक सामान को खरीदने में, परचेजिंग पावर, मनी पावर या उपरोक्त में से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर परचेजिंग पावर हो जाएगा। खरीदने की जो पावर होती है पैसे की, ठीक है, उसी में रस है, इसके अनुसार बताया गया है। फिर अगला प्रश्न है, संयमी लोग क्या करते हैं? जो लोग संयम रखते हैं, फिजूल सामान को फिजूल समझते हैं, पैसा बहाते नहीं है ऐसे ही फालतू में, बुद्धि और संयम पूर्वक पैसा जोड़ते हैं, या उपरोक्त सभी। तो ये सारी बातें सही लिखी हुई हैं भाई। जो संयमी लोग होते हैं, जिनमें दिमाग होता है, जिसमें थोड़ी सब्र होती है, तो वो ये सब चीजें करता है। अब आगे एक और गद्यांश है, बाजार आमंत्रित करता है कि आओ मुझे लूटो और लूटो से लेकर यहाँ कितना अतुलित है ओह। ये पूरा गद्यांश आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब मैं आपको इसके प्रश्न करवाता हूं अंदर से।
पहला प्रश्न है, बाजार लोगों को आमंत्रित क्यों करता है? नया सामान खरीदने के लिए, ग्राहकों को लूटने के लिए, नए उत्पाद से अवगत कराने के लिए या अपना स्वरूप दिखाने के लिए? तो भाई बाजार में जो है ये ग्राहकों को लूटने के लिए ये सब होता है बाजार और ये सब, और कुछ भी नहीं होता इसका कारण, तो ये सही हो जाएगा। फिर अगला प्रश्न है, मैं तुम्हारे लिए हूं, इस पंक्ति में मैं किसके लिए इस्तेमाल किया गया है? ये जो शब्द है किसके लिए प्रयोग किया गया है? तो ये मैं जो है ये बाजार के लिए उपयोग किया गया है या प्रयोग किया गया है, ठीक है। तो चौथा इसका विकल्प सही हो जाएगा। फिर ग है, मूक आमंत्रण कौन सा कार्य करता है? शांति बनाए रखने का, ग्राहक में चाह जगाने का, बिना कारण बोलने का या अपनी विशिष्ट पहचान बनाने का। तो इसमें है ग्राहक में चाह जगाने का। देखिए इसको समझिए, आप बाजार में जाते हो, बाजार आपको बुलाता तो नहीं है, आप जब यहाँ घुसते हो आप में ए, सामान लेने की चाह जगती है अंदर से। मूक आमंत्रण जिसमें कुछ बोला ना जाए, आपको सिर्फ देखते ही बस आपके अंदर से इच्छा जाग जाए, तो ये बताया गया है इसके अंदर। लेखक के अनुसार व्यक्ति को बाजार की चकाचौंध के बीच खड़े होकर क्या अनुभव होने लगता है? जब हम बाजार में जाते हैं तो जब चारों तरफ चकाचौंध और वो सब होता है तो हमें कैसा एक्सपीरियंस होता है? उसके पास पर्याप्त सामान है या उसे और सामान खरीदने की आवश्यकता है, या उसे बाजार से निकल जाना चाहिए, या उसे अधिक सामान नहीं खरीदना है। तो देखिए जब आप भी अगर कभी जाते हो बाजार में तो आपको क्या लगता है, जब भी बाजार में जाते हो भाई ये भी ले लूं वो भी ले लूं, हो सकता है कि इस सामान की भी मुझे जरूरत हो वो भी ले लूं, ऐसा होता है ना। तो यही इसके अंदर बताया गया है, तो दूसरा विकल्प सही हो जाएगा, सामान खरीदने की आवश्यकता है ऐसा हमें लगने लगता है। फिर अगला अब हमारे सामने गद्यांश है, पड़ोस में एक महानुभाव रहते हैं जिनको लोग भगत जी कहते हैं। ये चूर्ण बेचते हैं, काम करते हैं बहुत बरसों से। समझ में आ रहा है, भगत जी के बारे में बताया गया है यहाँ से लेकर, ठीक है। कभी चूर्ण में लापरवाही नहीं हुई और कभी रोग में होता भी मैंने उन्हें नहीं देखा है। तो ये सारा गद्यांश है, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, भगत जी वाला प्रसंग बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रश्न आया हुआ है यहाँ से, प्रस्तुत गद्यांश किस पाठ से लिया गया है? तो बाजार दर्शन से है ये गद्यांश। फिर अगला प्रश्न, चूर्ण बेचने वाले का स्वभाव कैसा था? भाई बड़ा संतोषी, कोई पैसे की लालच नहीं थी उनको, अपना आराम से बेचते थे जितना बिक जाए और बाकी कुछ वो बांट भी देते थे, तो संतोषी थे। चूर्ण शीघ्र बिक जाने का क्या कारण था? इतनी जल्दी चूर्ण क्यों बिक जाता था? भाई उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी थी चूर्ण की, ठीक है, तो ये सही हो जाएगा। फिर उसके बाद है, चूर्ण खरीदने वालों की उत्सुकता का क्या कारण बताया गया है? चूर्ण खरीदने वाले लोग इतने एक्साइटेड क्यों रहते थे, क्या आप बता सकते हैं कमेंट करके? भगत जी के प्रति उनकी सद्भावना, या फिर भगत जी की बालकों को मुफ्त में चूर्ण बांटने की प्रवृत्ति, भगत जी का व्यापारी स्वभाव, या भगत जी का अधिक पुराना व्यापारी होना। आप गद्यांश को अच्छे से पढ़ना, जब ही आपको इसका आंसर मिलेगा, ठीक है। आप जब इसको देखोगे तो आप देखोगे आपको मिलेगा बहुत कुछ इसके अंदर, आंसर भी मिलेंगे आपको, ठीक है। मैंने सर्कल भी कर दिया है हालांकि, तो आप भी ढूंढना, आपको आंसर मिल जाएगा इसका।
या मैं आपको बता ही देता हूँ भाई, इसका सस्पेंस ना बनाते हुए, भगत जी के प्रति उनकी सद्भावना इसका सही आंसर होगा। ओके, आगे चलते हैं। कुछ बच्चे डरते हैं ना भाई होमवर्क लिखने से कमेंट में। भगत जी सदैव किस नियम पर डटे रहते थे? कम चूर्ण बेचना, बाजार का मोल भाव ना करना, छह आने से अधिक का चूर्ण ना बेचना, या बच्चों को कम कीमत पर चूर्ण बेचना। तो भगत जी हमेशा डटे रहते थे कि छह आने से ज्यादा वो चूर्ण नहीं बेचते थे। तो तीसरा विकल्प सही हो जाएगा। अब अगला जो गद्यांश है वो ये है, उस बल को नाम जो दो पर वह निश्चय उस तल की वस्तु नहीं है जहां पर संसारी वैभव फलता फूलता है। यहाँ से लेकर चेतन पर जड़ की विजय है, यहाँ तक ये पूरा गद्यांश है। अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लेना, स्क्रीनशॉट लेके ही आप अंदर प्रश्न कर पाओगे। तो पहला प्रश्न है, अपर जाति का तत्व कौन है? अपर जाति यानी कि उच्च वर्ग के लोग, ठीक है, अपर क्लास। तो ये तीसरा विकल्प सही होगा इसमें। फिर अगला प्रश्न, व्यक्ति की निर्बलता कब प्रभावित होती है? धन संचय और वैभव की चाह में, या फिर धन संचय ना करने में, वैभव की आकांक्षा ना करने में, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसमें व्यक्ति की निर्बलता कब प्रभावित होती है? धन संचय और वैभव की चाह में, ठीक है, ये सही हो जाएगा। फिर अगला प्रश्न है, निर्बल धन की ओर क्यों झुकता है? जो कमजोर होता है वो पैसे की तरफ क्यों झुकता है? धन की कमी में, धन के आकर्षण में, आत्मशक्ति के अभाव में, या वैभव की चाह में। तो जो बंदा निर्बल होता है तो वो चाहता है ना कि भाई उसके अंदर भी आत्मशक्ति हो, तो वो इसलिए धन की ओर झुकने लगता है, तो ये सही हो जाएगा। फिर अगला प्रश्न, लेखक के अनुसार अबलता क्या है? अबलता क्या होती है? असंतोषी होना, धन की आकांक्षा, संचय की तृष्णा, या ये सभी। तो ये सारी चीजें सही हैं भाई। संतोष ना होना, धन की इच्छा हमेशा रहना, संचय की तृष्णा, ठीक है, पैसे हमेशा हम जोड़े ये सोचते रहना, तो ये सारी चीजें सही हैं। फिर अगला गद्यांश है, यहाँ मुझे ज्ञात होता है कि बाजार को सार्थकता भी वही मनुष्य देता है जो जनता है कि वह क्या चाहता है, जो जानता है, ठीक है। यहाँ से लेकर ग्राहक और बेचक की तरह व्यवहार करते हैं। तो ये पूरा यहाँ पे गद्यांश है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम प्रश्नों की तरफ चलते हैं। बाजार को सार्थकता दे सकता है कौन? पैसे की पावर रखने वाला, या संयमी आदमी, या संयमी लोग जो अपनी आवश्यकता जानता हो, या जिसे बाजार आकर्षित करता है। तो यहाँ पे तीसरा सही होगा भाई, जिसको पता है ना कि मुझे क्या खरीदना है बाजार में जाके, मेरी नीड क्या है, वो ही बाजार को सार्थकता दे सकता है, वरना बाकी तो सब फिजूल खर्चे करके आते हैं। परचेजिंग पावर के गर्व में लोग बाजार को क्या कर देते हैं? ठीक है, क्या करते हैं वो? जिसके पास ज्यादा पैसा होता है, जेब जिसकी ज्यादा गर्म है, वो विनाशक शक्ति बना देते हैं। बाजार में मुंह मुंह मांगा पैसा दे देते हैं, वो परचेजिंग पावर होती है उनकी, तो इससे बाजार विनाश होने लगता है। ओके, बाजार की सार्थकता से क्या तात्पर्य है? बाजार की सार्थकता का मतलब है ग्राहकों की संतुष्टि। एक तरीके से ग्राहक संतुष्ट हो, उसको ऐसा ना फील हो कि भाई वो कहीं से लुट के आया है, ठीक है, तो ये सही हो जाएगा। तो इसी के साथ ये वीडियो हमारी यहीं पे समाप्त होती है। आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो आप सभी को कैसी लगी। आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में भी शेयर कर देना, ठीक है, और आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें, ठीक है, जिससे कि हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और ये जो बेल आपको दिख रही है भाई, इसको आप ज़रूर प्रेस कर देना, क्योंकि यहाँ से क्या है, आपके जो भी वीडियोस के नोटिफिकेशन होते हैं आगे के लिए भी वो आपको मिलते रहेंगे और आपको कोई भी समस्या नहीं होने वाली। और आपकी जो दूसरी बुक है उसके ऑलरेडी हमने जो MCQs हैं वो बना दिए हैं, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर प्लेलिस्ट के रूप में जो लिंक मिलेंगे वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं। तो जय हिंद, जय भारत, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।